दोस्तो नवश्कार मैं श्रावन सी एल सी सीकर से आज नीट दो हजार इकीस के बच्चों के लिए एक युनिक एन पैरलल और फ्री ओप कोस्ट सुडेंट्स वेलफेर के लिए एक नई चीज हम लोग सूट करने जा रहे हैं बिल्कुल वैसे ही जैसे ही कोरोना टाइम में हम लोगों ने आपको नीट के प्रिविएस पेपर के टोपिक वाइज वीडियो सोलुशन प्रवाइड करवाए हमारी यूट्यूब चैनल पे जिनका अल्टिमेट रेस्पोंस रहा 2020 में बहुत से बच्चों के रिजल्ट में वो कैटलिस्ट का काम कर रहे हैं या किया दोस्तों उसी थीम पर बच्चों के फीड़बेक पे बच्चों की रिक्वाइरिमेंट पे हम लोग एक नए नई चीज लेके आपके लिए आ रहे हैं क्या है नाम हमने दिया इसका गुरु निती 180 वर्सेज 180 नीट में 180 क्यूशन आते हैं हम आपको 180 वीडियो देंगे 45 फिजिक्स के 45 चेमेस्ट्री के 9 के बाइलोजी के क्या होगा इन वीडियो के अंदर 45 टोपिक फिजिक्स के बढ़ाए हमने अब एक वीडियो में कहीं 35 क्यूशन हों कहीं 40 क्यूशन है नमबर और क्यूशन फिक्स नहीं हो पाएंगे लेकिन हम लोग उस टोपिक के सारे कॉंसेट्ट पे क्यूशन आपको देंगे जिनका सोल क्यूशन होगा आज पास की थोरी को लेपेटा जाएगा और रोज रात नो बजे ये अप्लोड होगा जिस डेट पे इसका सीडूल है सीडूल क्या है वह आप देखें सबसे पर फिजिक्स की बात करूँ यूनिट डाइमेंशन मेजरमेंट ये क्लास आपके पास 26 अब बाइलोजी पे आप आएं तो आप देखें बाइलोजी में जौलोजी आपके दोस्तों 26 को आएगी बोटनी आपकी 27 को आएगी कहने का मतलब है 26 यानि एक दिन फिजिक्स और जिलोजी आएगी नेक्स डे केमिस्ट्री और बोटनी आएगी यानि 180 लेक्चर हैं आपके पास एक दिन में दो लेक्चर आएंगे दो वीडियो आएंगे ताकि आप उनको देख भी सकते हो और वो सेल्सी सीकर के यूटूब चैनल पे जिसे आप देख रहे हैं एग्जेक्ट रात को ठीक नो बज़े दोस्तों ये अपलोड हो जाएगा ओके डियर इसका पूरा फाइदा लेने के लिए आप इसके अकोर्डिंग अपनी प्राइस टार्ट कर सकते हैं और विशेश रूप से उन बच्चों के लिए जो सेल्फ स्टेडी कर रहे हैं उनके लिए रामबान साबित होगा और जो रेग्डू स्टुजेंट हैं उनके लिए अच्छा है ही है इसके अलावा आप एक सेल्सी की टेस्टरी चलती है अपने उसको फोलो कर लेते हैं और इस वीडियो को फोलो कर लेते हैं तो साइध मैं कहता हूँ कि आपको इस आप रिपीटर हैं आपने एक या दो सार कोचिंग ले रही है तो साइध आपको क्लास्टरी की जरूरती नहीं पड़ेगी इसी थिम पे हम इसको सूट करने जा रहे हैं 26 अक्टूबर को ये सूटिंग स्टार्ट हुई है और दोस्तो पांच मार्च को आखरे भाया को दिखाए पांच मार्च को भाई इसका आखरी वीडियो आपके पास आएगा पांच मार्च को ही समाप्त हो जाएगा यानि अक्टूबर 26 अपर नौंबर दिसंबर जनवरी फरवरी अल्टीमेट चार महने और साड़े चार महने कह सकते हैं कंप्लीट स्ले बस आपके पास आजाएगा ओके डियर इसलिए आप इस खुश्बू को अधिक्तम अपने दोस्तों तो पहलाएं CLC Seeker के YouTube चैनल पे अपने दोस्तों से कहें कि एक बहुत पहरी चीज हैडिंग दिया इसका हमने गुरू निती दोस्तों दोस्तों नीट के आगे आई लगा दिया तो यह भावनात्मा के लगाव था तो हमारा गुरू निती सब बना आवा रहे एक 180 वरसेज 180 एक 180 किस्षन एक 180 वीडियो ओके डियर तो यह इसका इंट्रोड़क्शन था बास सुरू करें तो दोस्तों आज आपका फिजिक्स का पहला लेक्चर हम लोग सूट करने जा रहे हैं और इसमें हम दो साथ ही एक साथ खड़े होंगे जिसकी सूरसर तो सारे कंसेप्ट्स को हम लोग कवर करेंगे ऐसा हमारा इसके साथ एक प्रियास रहेगा और प्रियास का ऐसा होगा ठीक ओके डियर, तो क्लास रू करें हमारी, ओके थैंग्यू, हाँ तो दोस्तो, क्लास रू करें, मैसलब श्रवन, आप मेरे किसोर सर हैं, हम मेरे स्टुडेंट पे रहें, CLC के, और मेरे टीम के मेंबर भी आज हैं, आज हमारा टोपिक है यूनिटे, डाइमेंशन, मेजरमेंट, यानि इन टोपिक पे, टोटल हम आपको 40 कुशन देने जा रहे हैं, और हमारा ऐसा मानना इन 40 कुशन पे, ये मेटर आल्मोस्ट हम आपका कवर करवा देंगे, ठीक है डियर, तो आज 26 अक्टूबर को ये पहला वीडियो, गुरु निती का, आपके सामने हम लोग अपलोड करने जा रहे हैं, ठीक है, आजो, फर्स है, लाइट इर इस इन टोफ, प्रकास वर्स मातरक है, ये बड़ा सिंपल कुशन है, पबलिक यहां कन्फूज क्यों होती है, जैसे उसको इर दिखाई देता है, वो लगता है कि समय का मातरक है, और यहां बच्चा गलती करता है, ज क्योंकि दोस्तों मातरक किसका है, डिस्टेंस का है, नेक्ट कुशन पर आ जाए, आगे देखो, जीरो डिगरी सेल्सेस टेंपरेचर और केलिवीन पैमाने का सही मान क्या है, अब आप कहोगे साब, यह क्या है, तो वो सिंपल है, दोस्तों सिंपल तब नहीं है, एक अपज रखना, यदि हम केलकुरेशन करते हैं, तो हम 273 काम लेंगे, दान चाओं क्लास काम है, तब तो 273 काम लेंगे, लेकिन एक्जेक्ट होता 273.15 है, और यह सबसे ज़्यादा काम बताओं कहां आता है, एक सब दोता ट्रिक बिंदू, ट्रिपल पोइंट है, याद करो वाटर का ट्रिपल पोइंट होता, 0.01 डिगरी सेल्सियस, वहाँ दोस्तो इसका आंसर बनता है, दोस्तो 233.16, आप थोड़ा सा स्रीन के सामने, दोस्तो 233.16, बात की सुंदरता समझें, दोस्तो 233 काम लेंगे, लेकिन 233.15 है, और इसका एक्जामपल देता हूँ, वाटर का ट्र है, तो फिर 233.16, आगे क्या लगेगा, वो तो कहने की बात ही नहीं है, ये सुंदरता है, समझेंगे हो, इस तरह हर कुशन के साथ बात को कहते आगे बढ़ेंगे, ओके डियर, आप थार्ड कुशन पर आएं, नेमले खित में से कौन सी रासी की, अगरा साप कहता है, गलत स का लेंगे बाई, सब से दो को दोस्तों, तो टोर्क, तो टोर्क क्या होता है, आर क्रोस एफ, दान दे बात का, दोस्तों, आर क्या होता है, मीटर, एफ क्या होता है, नूटन, बोला की ज़रतर क्या होगा, नूटन हो गया, तो नूटन मल्टिप्लाई, मीटर, तो ये क्या inverse square प्रतीबल देखो यहां एक बास सुनना आप जानते हो दोस्तों गामा एकुल्टू क्या होता है stress by strain जानते हो दोस्तों stress क्या होता है याद हो f upon a होता है strain दोस्तों क्या होता है आप जानते हो strain को मैं एक example ले लू तो delta l by l होती है आप जानते हो प्रतीबल बटा विकृती विकृती का मतलब होता है चेंज जो कोण डेटा तो यह dimension लेस है इसकी कोई dimension नहीं है stress दोस्तों f upon a और दोस्तों f upon a एक बात और सुनो f force है ए एरिया है यह pressure भी हो गया धान देना यह pressure भी हो गया दाब क्या होता है एक आंक चेटर फल पे लगने वाला बल एक force which applied on unit area उसको आप force भी कर सकते हैं उसको आप stress भी कर सकते हैं और उसको यंग का परत्यास्ता गुनांग भी कर सकते हैं तो कई बार आता है कौन कौन से dimension से सेम है तो elasticic coefficient, stress और pressure इन तीनों के dimension क्या होगी? सेम, अब आप खुद देखो, force क्या होता है? Newton, area क्या होता है? meter square, तो Newton upon meter square, ये भी वही? सही है थर्ड पे आजा, modulus of classity era, Y, गामा कहते हैं इसको Y गामा कहेंगे, ये क्या है? stress upon strain, ये दोस्तों Newton upon meter square, उसे ही है, दोनों ये की बाते हैं, ये आपका सही हो गया third दो surface tension है, मैं एक बार इसको मिटा दूँ अब आपके लिए, अब दोस्तो, surface tension क्या होता है? पूरी class जानती है, उसको T कहते हैं, वो दोस्तो T equal to F upon L होता है surface tension क्या होता है? unit लंबाई पे लगने वाला force, देखो, pressure क्या है? unit area पे लगने वाला force, surface tension क्या है? unit length पे लगने वाला force है, तो ये न्यूटन upon meter है, तो ये मेरे भाई तेरा गलत हो गया तो हम दोनों पिता-पुतर कह सकते हैं, student teacher कह सकते हैं, इस तरह मिलके आपको अगले 45 वीडियो देखे हैं, इस तरह से discuss किया जाएगा कुछ साथी हमारे इसमें और भी सब का introduction कहेंगा आपको हम लोग, introduction, तो ये दोस्तों आपके सामने हुआ, तो आप देखो, बातु बातु में कितने बात आगी प्रचास्ता गुनांग अपॉन प्रती बलबटे, विक्रिती, यानि y equal to stress upon strain, strain क्या होता है, dimensionless है, stress कहो, चाए pressure कहो, चाए young's modulus coefficient कहो, सबकी dimension एक हो गई, फिर आपका surface tension आया, f upon l कह दिया, तो बातु बातु में क्या हुआ, बातु बातु में क्या हुआ, बातु में देखो आपके बढ़ेगा, ओके डियर, अपने next question पे आते हैं, आपके साथ रहेंगे, आजाओ, टौर, मेरा पिरे question है, दोस्तो टौर कहो चाहे, pressure कहो, ये technical सब्द है, टौर, दाबका, ये मेरे साब से medical, में सबसे आपके time से famous है, सबसे ज़्यादा बार exam question है, ओके डियर, अगले question क्या हो, अगला साथ कहता है, स्वर्प्रेंड का मात्रिक क्या है, self-induction, देखो दोस्तो, self-induction का होता है, E equal to L, DIY, DT, ये formula याद होना चाहिए, माइनस आएगा, माइनस की बात नहीं करें, क्यों हमें एक मात्रिक चाहिए, मात्रिक प्लस, माइनस को फर होता है, current, तो दोस्तों, इसका मात्रिक वसे देखा जाए, तो, volt, guna, second upon, ampere है, अब देखो, ऐसा कोई मात्रिक है, इसमें है यह नहीं, अब ऐसा कोई मात्रिक नहीं है, तो इसको आगे change करें, तो आगे किसमे करें प्लस को, अब अपने V upon ampere, आगे जो, तो खुझ जानत यान सुरा गया, क्योंकि दो, देखो डियर, रटा नहीं मारना है, मैंने लिखा E equal to L, Di by dt, मैनिस की बात नहीं करूंगा मैं, तो L equal to E multiply dt by di, मेरा मात्रिक आया, volt, second ampere, ऐसा object ही नहीं है कोई, तो जैसे मुझे object, दो को दोस्तों सुनो, objective exam में, value हापकी ग्यानकी नहीं है, value object, यह अगला क्या पुस्ता है, ठीक नहीं है, तो आपके साम, तो आमने बदा दिया, V upon I क्या हो गया, R हो गया, R हो गया, तो यह ओम हो गया, O multiply, second, यह आपका question number हो गया, 5, आप अगय चले, question number दो, 6 पर आओ, यह बहुत तरा question number, यह आप जानते हो ना, गयसे दो परकार की होती है, एक होती है, ideal gaze, एक होता real gaze, ideal gaze का equation होता है, PV equal to nRT, और gaze real हो, तो दोस्तों आप जानते हो, P भी change हो जाता है, V भी change होता है, P plus A upon V square, multiply V minus B equal to constant, अब इसमें दोस्तों, अब यहां एक सुन्दर चीज आ रही है, हम सब जानते हैं दोस्तों, P plus A upon V square अगला मुझसे, दोको दोस्तों प्रेशर है, प्रेशर के अंदर प्रेशर ही add होता है, याद करो, मिटर में मिटर जुड़ता है, समय में समय जुड़ता है, मिटर से मिटर माइनस होता है, समय से समय माइनस होता है, गुना किसी का भी किया जा सकता है, डिवाइड किसी को भी किया जा सकता है प्रफ प्लस और माइनिस की बात आएगी तो आप किलो के अंदर समय नही जोड़ सकते आप समय के अंदर डिस्टेंस नहीं जोड़ सकते तो आप दोस्त manufacturers प्रेशर है तो ये pressure है तो ये भी किस के रिट है pressure किया कहने का मतलब ये है आप ये कह सकते हो P equal to A upon V square और इसको दोस्तों आप अपनी बहासा में F upon A कह सकते हो एकी बात है अरे pressure क्या बोलते है F upon A F अपन जानते हैं क्या होता भई Nूटन अब तेरे को E का मात्रिक ची है तो E का मात्रिक ची ए तो देख F है मल्टिपलाई V स्कायर अपॉरन A अब तेरा यजो V है न यह वोल्यूम अब यह वोल्यूम है यह अब एफ क्या होता है नूटन नूटन कहीं दिया ही निपलेने कोई बातने CGS में है तो फोर्स का मत्र का होता है डाइन तो आपके सामने डाइन मल्टिपलाई यह दोस्तो वोल्यूम वोल्यूम में डिस्टेंज की तिवार आते है दूरी की तिवार आती है तीन बार तो मिटर क्यूब होगा फिर इसका स्कायर है तो यह क्या होगा आपका centimeter 6 होगा अब निचे क्वोण है Area अब तू जानता है area निचे है तो area में क्या हैगा आपपॉन तो area में क्या हैगा दोस्तो centimeter स्कायर तो तेरे सामने-सामने मात्र अदर हो गया dine multiply centipower four dine multiply centipower four पूरी बात बोलता हूँ लो PV इक्वल टू आर टी आईडिल गेस का एक्वेशन है इसका नाम यहाद है कि रहा है वंडरवाल एक्वेशन FP प्लस AV स्क्वाइर V माइनस B दोस्तो यहामन A का निकाल दिया अगला मुझसे B का फुस्ता दोस्तो B क्या है V माइनस B आईटन में B माइनस हो रहा है तो जो मातर का आईटन का है वो वोल्यूम का क्या होता है मीटर क्यूग तो इसका क्या हो जाएगा मीटर क्यूद क्या हो जाएगा L3 क्या हो जाएगा भई L3 बोलो हाँ या ना हमने पूरी बात आपको नहीं कहा, अब आपको डाइन क्यों लिखा, न्यूटर क्यों लिखा, तब मैं क्या करूँ हूँ भगया, मात्र की डाइन का है, आपको मीटर क्यों लिखा, पर आंसर किसमें सेंटीमेटर, इसे क्या फरेक पड़ता है, मीटर या सेंटीमेटर से प्र pattern x equal to 80 plus bt square, दोस्तों वही बात है, यह distance है, यह भी distance है, यह भी distance, तो distance equal to distance ही होगा, और distance में distance से plus होता है, distance से minus होता है, तो bt square जो है, लोग एक बार अपने से color change कर लेते हैं, दोस्तो bt square जो है, वो distance के ब्रावर है, और distance का मतलब है, m0, l1, t0, यह आपने उसको meter कह सकते हैं, अब आप देखो, आपको क्या चीए, b चीए, तो b में दोस्तो, meter में किसका भाग दे दो, t square का भाग दे दो, t square का मतलब क्या हो गया, समय हो गया, अब आपका मतलब क्या है, दूरी बटा समय का square, यह दूरी बटा समय है, यह क्या प्रक पड़ता है, किलो मेटर दो, क्या प्रक पड़ता है, यह रहा, यह थैंक्यू बटार सर, दूरी बटे समय का square, बोलो हाँ या आना, आरा बात का मज़ा, रहो रहा है सब कुछे, यही अग्जामे घाते हैं, यह वह है कुछें है, बहुत आजी कुछें आते हैं, जो آदमी नीट की त्यारी करता है वो तो स्रेट हो जाता है, और नीट के साथ जो आई टी की त्यारी करता है, पिजिक्स पे रिसर्ट करता है, वो भू है पिर कही साल मों तो मेरा अनुबह हो एए यह पेपर में थाई क्या बिस का देख लो उनिस का देख लो क्या है पेपरो में आई निरा पेपरो में तो दोस्तो आपने मैं तो खोज की नहीं भीया जिन खोज की है अरे यह साइन्टिस्ट के नूटन को मातर थोड़ा ही है ना मैं नूटन साइन्टिस्ट का साइन्टिस्ट ने काम किया तो उनका मान सम्मान देने के लिए फिर अगले साइन्टिस्ट नोंको पद दे दिया ओके डियर, यह आठ नमर कुशन हो गया, नो नमर क्या हो, स्परस्चाद हरामापी में परिवर्तन गुणां का मात्रिक क्या है, दोस्तों, दा यूनिट ओफ रिडेक्शन, फेक्टर ओफ टेंजेंट गदनुमिटर, यह एक बहुत प्यारा कुशन हो दियर, इसमें आप कॉंसेप्ट है, वो यह होता है, कि दो कोईल होती है, जो एक दूसरे के परिप्रिवर्तन होती है, और इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल है, दोस्तों, जो वर्किंग प्रिंसिपल इसका है, वो होता है, आई एक्वल टू के टेंजेंट थीटा, बस इदान प्रिवर्तन र है तो k equal to क्या हो गया भईया आई एकल to क्या हो गया कि आपको k पूछ है किसके बरावर हो गया एंपेर के जहां तक मेरी memory काम करती है यह exam में एक बार नहीं कई बार आया हुआ है फिर सुन लो this is principle of tangent galerometer स्पर्श्या दहरामापी का कारी कारी सिद्धान्त है जो topic पढ़ाएगा तब आएगा आज उसकी बात लंबा हो जाएगा last formula निकलता है इसका i equal to k ten theta क्यों sir तो theta का कोई sign हो चाहे को सो चाहे टेन हो इनका कोई dimension हो गयरा कुछ होती नहीं है तो i और k equal हो गए i k की एक हो गई तो k किसके बड़ाबर हो गया i i मतलब है ampere आगे चलो भहिया 10 में आ जाओ 1 amu के equivalent भहिया simple है ये कुछ नहीं करना सिदा सिदा सा होता है 1 amu equivalent 2 1 amu किसके बड़ाबर है तो 1 amu दोस्तों याद करो एक तो होता है एक पाइंट 6 गुणा 10 की घात माइनस 27 केजी इसके बड़ाबर है माइनस 27 केजी है तो अपना माइनस 24 ग्राम आ गया और याद करो दोस्तों एक mass defect का formula होता है e equal to delta mc square एक amu का के mass defect होता है इसको गुणा भाग करते हैं तो 931 mega electron world की उरजा निकलती है तो 34 31 को बन लगए एक मान सकते हैं आंसर क्या हो गया उप्रोग सभी सुन लो रहे है modern physics का question है एक amu का कहीं दर्यमान च्छती हो जाए atomic mass unit के बराबर जब कोई nucleus बनता है nucleus मिलकर जब nucleus बनाते हैं नाभीक एक कर्ड मिलकर जब नाभीक बनाते हैं तो दर्यमान के च्छती होती है वो दर्यमान के च्छती उरजा में चेंज होती है याद रखना होगा एक amu बराबर होता है 931 mega electron volt याद कर ले पक्का आएगा एक्जाम में ठीक है, ओके, अगले किशोन प्याजा भाईया, अगला, ये फिर गरबड़ करता है, बहुत प्यारा है, किलो वाट आवर, जैसे पबली को वाट दिखाई देता है, वो कहता है, सक्ति का मातरिक है, अरे नहीं, बोले आदमी, इधर देख, P equal to W by T, कार ये करने कि दर को सक्ति कहते हैं, ये कोन है रहे, वाट, ये कोन है, जूल, और ये कोन है, टाइम, तो भाईया, वाट को जो टाइम से गुना करें, जूल हो गया, तो ये तो कारिये का मातरिक हो गया, उर्जा का मातरिक हो गया, वर्क का हो गया, इनर्जी का हो गया, तो भाईया, इनर्जी का हो ग से multiply किया रहा, what जब समय से, what जब समय से multiply होता है, तो जूल बन जाता है, अब जूल को आप वरक कह सकते हैं, आप energy कह सकते हैं, अब वरक मेरे हाथ में नहीं है, energy मेरे हाथ object क्या है, energy है, मैं किसको टिक लगा दूगा energy को, बोलो हाया ना, क्योंकि सोर सही चलता मामला, आज़ो जागे चलो, question number 12 पे आज़ो, लंबाई और बल की काई को चार गुना बढ़ हैं, तो उर्जा की काई क्या होगी, ये एक नया question आ गया, ये साथ हो जाए, नया concept है, लंबाई और बल, तो दोस्तों सबसे पहले एक बात है, उर्जा का, उर्जा बोल दो, कारिये की बात कोई दिखते हैं, कारिये का वो फोमुला लिखो, जिसमें F और D आते हो, क्यों बहुत, दान्दे क्लास, एक बात है, वर्क बोल, गुना कर दिया, चार गुना, ये भी चार गुना हो गया, ये भी चार गुना हो गया, तो तेरे सामने सामने दोस्तों नया क्या हो गया, सोला गुना हो गया, क्या दिखे देख, इंक्रीज, डिक्रीज दी, इंक्रीज, बोलो बोलो हाया ना इसमें बहुत अपन एक बात और एड़ करें है जैसे अपन लोगों ने इसकी क्या है यह मातर को जार गुना किया है तो ऐसा करने से क्या हुआ कि कारिय का मातर है वो 16 गुना हो गया जाए है अब जैसे परिमान को अपन कहते हैं वो ता एंड इंट यू अब जूंकि हमने यहां क्या करा कारिय का हम लोगों ने जो यूनिट है उसको अपने 16 गुना हो जाएगा यह बड़ा यहां प्रोवल्म होते है बच्चे इसमें गड़ते हैं ठीक है तो इस 16 टाइम इसमें चेंज होगी उर्जा की इकाई 16 टाइम चेंज होगी आप इसमे आप फॉर्मुला लिखो और फॉर्मुले में जहां जागला कहता है वैसे वैसे आप करते जाओ तो आपका 16 टाइम इसमें दोस्तों यह इंक्रीज हो गया ओके डियर थैंक्यू अगले पर आएं पार से किसका मात रख यह यह दोस्तों एक सिंपल क्विश्षन है पताएं कि जोर से किस पर ट्ल लगा है इसमें पार्सेक दिस्टेंस का मात रख है बोलो हाँ याना कोई गर्वड चलो जी नेक्स्ट आजा ये मेरा फिरी क्षिशन है दोस्तों बहुत तरह क्षिशन है M V R equal to N H upon मेरी निगाहों में नीट में 1916 से लेके 20 तके बात करो सबसे ज़्यादा बार को क्षिशन आया है तो एक्जाम यही आया है M V R क्या है angular momentum H N constant ये constant तो angular momentum को हो जाए plank constant को कोनिया सम्वे की विमा और plank नेतांग की विमा एक जैसी होती है मेरे इसे बड़िया कोई क्षिशन नहीं है अगरा सहब कहता है H upon 2 pi इस दा dimension of H upon 2 pi विमा किस तरा C की है तो भाईया H upon 2 pi तो 2 pi तो कि ठाहीं नी ना बात दुबह है थोड़ा है H की विमा किसके बराबर है M.E.V.R के बराबर है याद दियें गया भूल गये गया Atomic Structure है कौन स्टेबल कोस है स्टेबल कोस हो वो होता है जहां M.E.V.R H upon 2 Pi का दान देना रहे NH upon 2 Pi गुण क मत बोल देना NH upon 2 Pi का मतलब तो एक N से मुल्टिप्लाई और करना पड़ेगा H upon 2 Pi का मुल्टिप्लाई है यह दान देना चीज़ का ओके डियर तो इसका आंतर क्या हो गया फोर्थ हो गया अंगुदर मोमेंट तो रहाया ना यह बहुत परा क्षिशन है अग्जाम के दरस्ते में बहुचा क्षिशन है ओके डियर नेक्स्ट क्षिशन भी आजओ क्षिशन पंदरा देखो यह देखो बहुत परा क्षिशन है L, R, R रिस्पेक्टिवली दा इंडेक्शन एंड डिस्टेंस L upon R देखो बहुत तीन क्षिशन बनते है देखो डियर L upon R जो है वो टाइम है रूट L C है वो टाइम है और दोस्तों एक रमेश संदर है वो टाइम है पिरा फंडा है ललूराम टाइम है रमेश संदर टाइम है और लाल संजी का रूट है टाइम है यह तीनु ही टाइम के उनिट है जिनको तीनु को अपन टाइम कॉंस्टेंट कहते है L C R सिर्किट के लिए याद है कहां से आया याद है क्या है F इक्वल टू टू पाई रूट L C बूल गया रहा है अरे A C पढ़ते हो तो L C R सिर्किट बनाते हो और जो रेजोनेंस होता है उसका अनुनाद जो होता है यह नहीं है क्या अनुनाद आवरती F R अपॉन 1 अपॉन 2 पाई रूट L C फिर सुन ले भईया L अपॉन R ललू राप, माफ़े चाहता हूँ तोड़ा सा ट्रिक बना रखिए यह टाइम का कॉंस्टेंट है रमेश्ट संदर टाइम कॉंस्टेंट है और लाज चंजी का रूट हो और बहुत परी बेकूफ ही करते हैं कही बार लो अगला हमसे कही बार L C की पूछ लेता है और पबलिक टाइम करके आज़ा देने बहुत है बहुत है बहुत है L C की डाइमेंस पूछ ते दोस्तों यह टाइम का क्या हो जाएगा रहे सुकायर हो जाएगा गलती मत कर देना यह तो गलती एक्साम होती है आप अपने दिल से पूछो इदि आप देन नीट 2020 का एक्साम दिया था तो साइथ 25 के पैंटर क्यूशन आपको आ रहे थे पर आपके सही तो नहीं हुए ना कोई सिली मिस्टेक कर गए पढ़ने मिदल्सी कर गए ते जल्दी बाची कर गए किया है ना यह मत करो डोक्टर बन जाओगे आगे चलो भईया यह इस प्रस्टों में कभी नहीं बूल सकता भई मैंने 1990 पीटी का एक्साम दिया था RPT मेरी RPT का पहला क्यूशन था है मुझे आज भी याद है M-1L3 T-2 आज भी याद है मेरे को M-1L3 T-2 यह मैं जिन्द के नहीं बूल सकता क्योंकि मेरे अग्साम दियने गया था RPT का पहला क्यूशन मिला मुझे आथ था है मन टिक मारा मन का मज़र मेरे आज भी याद है उसमें मेरा RPT में सेलेक्शन कराने वाला क्यूशन था है फिजिस का पेपर था है फिजिस का पहला था था chemistry पहला था maths पहला था यह मुशन आज भी आते है घंक्यू 17 दडता गुणांग के लिए दोस्तो दडता गुणांग का मतलब क्या है वो ही परक्टासता गुणाग कि होती है बाण आप जानते हो यह सब के लिए होती है यह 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 परेशर का है जब फोर्स पर अरिया का है बस इसकी उनिट दिका ले तो फोर्स की क्या होती है जरा बोलना किसो अरश है M1 L1 T-2 upon L2 तो M1 L-1 T-2 M1 L-1 T-2 आप कहां शुरू हो गया फिर से आ गया जैको याद परो gelatin के coefficient फीन प्रकार यह खिए है एक gamma होता है एक बीटा होता है एक nucle होता है वो तर आप जानें तें ठोस के अलग होती है दरवे के अलग होती है गेस के अलग होती है याद आ यर लेकिन future change नहीं होती है ओगे Kerryं को आगे चले हां दोस्तो किश्ण नमर 17 यहां अपने को एलेक्ट्रिक प्रेश्टेंस, प्रेश्टेंस, स्पेशिक रेश्टेंस और स्पेश्टिक कंडेक्शन, या यह सरकिट के टोपी की सारी डायमेंशन से, तो ऐसा करता हूँ मैं, आप पेज खाली कर लो, मैं किस पेपर हाफ में लेता हूँ, हम दोस्तों आपको इस सब निकाल के दिखा देते हैं, फिर दास्ट में जाके मैच कर देंगे, R की या V की डाइमेंशन निकालने का सबसे अच्छा तरीका किसोरसन मुझे लगता है, P इेकवल टू आई सकार R या P इेकवल टू Wh जी उचारी इस से आसान कोई निया, अब इस से आपको R का निकालना है तो P अपोन आई सकार, P क्या पहँएपावर है याँँ, P पावर है, अच्छा, साइड में तरी बात करो, अगर चेंज करके एक बार में, तो P क्या होता है, W by T, P क्या है, W by T, अब W सब जानते हैं, M1, L2, T-2, T, तो दोस्तों, आपके सामने सामने, ये P की डैमेशन क्या आगई, M1, L2, T-3, बच्चों, हम इनको सिदा बोल सकते हैं, लेकिन न निकाल रहें, मैं ये विश्वास दिला सकता हूं, कि इन वीडियो को आप एक स्वासी को डंग से देख जाओगे न, तो नीट 2021 को आप बड़ा ठुक्या आजाओगे, आजाओगे, तो पावर की डैमेशने क्या होगी, M1, L2, T-3, लो मैं बोल खाली कर लेता हूं, वापस साथ हो मेरी बात पे, तो दोस्तो, P equal to I square R, तो R equal to P upon I square P, दिखा दिया को हमने, क्या था, M1, L2, T-3, और A, M, पिर होता न, अपना मात रखोता है इसका, A2, ये लोगो बात रखो गया, M1, L2, T-3, A-2, ये दोस्तो, अपने आप में, ये 3 है, ये 2 है, ये अपने आप में R का dimension हो गया, होगे न, अब इदे देखना, अब आप खुद देखो दोस्तो, एक क्या होता है, P equal to V I, ये आपको V का निकालना है, तो ये क्या हो गया, P upon I, और P क्या है, M1, L2, T-3 upon A, एंपिर, तो V का क्या हो गया, M1, L2, T-3, A-1, हो गया न, अब आपने खाली कर लेते हैं इसको, आजा, अब तेरे सामने सामने, क्यों निकालो वापस, तो पहला है, विधुत परती रोध, जिसका आपने निकाला, तो फर्स्ट का दोस्तो सही हो रहा है, Q, बिल्कु सही है, M1, ये सही करना भईया, M1, L2, T-3, A2, बोलो हाय न, फर्स्ट में क्या हो गया, Q, तो Q तो इसमें भी है, Q इसमें भी खाला है, उसके बाद है, पोटेंशियल, तो अब निकाला है, पोटेंशियल का, क्या है पोटेंशियल का दोस्तो, पोटेंशियल का R है, M1, L2, T-3, तो A का Q हो गया, B का R हो गया, तो अपने आप आ निकाल दूँ, बोड़ खाली करना एक बार भईया, रो का आपको निकाल देता हूँ लो में, तो आपके सामने, सामने रो क्या है? एलफोन है, तो रो क्या होगा? आहर, AbyL, R अर का क्या है? अभी आपको बता दिया भईया, R का वो जानते हैं क्या होता है? R का है M1, L2, T-3, A2 R का है? M1, L2, T-3, A-2 नीचे फिर क्या दोस्तो? यह L है और A हो रहा है? यह L स्काइर है अब आप इसको मोडिफाई कर लो यह तेरा M1 है यह नीचे L है यह L4 है तो क्या बचा? L3 बच गया यह क्या बच गया? T-3 बच गया और यह तेरा A-2 बच गया अब आप खुद देखो M1, L3, T-3, A-2 तो दोस्तो ऐसा कोई अबचेट्स में है भी नहीं तो C का आंसर इसने दिया है सोरी, थर्ड का आंसर से P दिया है तो आप लोग पी है ना पहला रहा M1, L3, T-3, A-2 अगला कोण है? कंडेक्सन, कंडेक्सन क्या होता है इसका? ती उल्टा कर दो तो दोस्तो उसमें S दे दिया, इसने अबचेक्ट नहीं दिया, आजाओ तो आपके सामने सामने इस कुछन का दोस्तो आंसर हो गया 18 का सेकिन नमबर थोड़ा सा टाइम लगा लेकिं मेरे साब से आपको हमने इसको दहां सुन लो आर का और यू का यूनिट निकालने का सब सही तरह का पी इक्वल टो वी आई और पी इक्वल टो आई सुकाई रा क्लियर? चलो डियर आगे चलते हैं, कुछन 19 पे आजाओ ये है डियर ये अपने आप में कुशन है शांदार कुशन है अपना मतला पूरी दुनिया है और एक्वल में यहां से प्रॉब्लम आती है तो 2013 से लेकि 19 पर सोलिशन किया था ना तो ये कुशन वहां आये थे आजो क्या कहता है एक मास एम, द्रेवमान एम स्प्रिंग लटका हुआ है फोर्स कोफिशन के है एफ फ्रिक्वेंसी है अगला साब कहता है साब एक रिस्ता बनाया इसने एफ एक्वल टू सी एम एक्स के वाई तो दोस्तो एक्स और वाई के मान क्या है देखो सुनो बच्चो इसका एक तो होता निकालना तरीका डाइमेशन से एक्साम में वो नहीं करना होता है एक्साम में क्या करेंगे एक्साम में तो ऐसी क्या जाएगा मैं जानता हूँ टी एक्वल टू टू पाई एम बाई के दान दाना एक्साम मैं नहीं करूंगा से मैं पूरा करूँगा और T का मैं उल्टा करूँगा तो F इक्वल टू है 1 बाई 2 पाई K बाई M 2 पाई का कोंस्टेंट नहीं है K उपर है यहां भी K उपर है तो Y उपर है रूट में है तो Y का मान तो प्लस हाप है और दोस्तों M नीचे है बर यहां M उपर है M नीचे है तो उसके power जो X है वो रूट में है वो माइनस हाप है तो Y प्लस हाप है X माइनस हाप है ऐसा object को रहा है इसमें? फूर्थ है तो दो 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 इसका answer क्या हो गया हमारा? फूर्थ आंसर हो गया ठीक है डियर? लेकिन डियर आप इस प्रकार से इसको एक्जाम में ये तो याद था मुझे फूर्मूला दान चाओं क्लास का ये दिया आपको फूर्मूला याद है तब तो आपको ऐसे ही करना है बड़ फूर्मूला याद नहीं हो तो एक बार पेपर हाप के लेलू ताकि पेज खाली हो जाए जाए पेज खाली करना भईया तो डियर फिर आपका फूर्मूला है आपको इसको सोल्ड करना है दान चाओं कलास का फिर से कह रहा हूँ ये इस प्रकार की प्रॉबलम में मुझे फूर्मूला याद हो तो ये अब में जो करने जा रहा हूँ वो बेकूफी है लेकिन मैं तो मानता हूँ मुझे पुढ़ाना है टीचर हूँ भईया मैं मानता हूँ मुझे फॉमला याद नहीं है पर एक बात और याद रखना एक्जा में वही कर पाएगा जिसके फॉमला याद है दोस्तो एक बात हम जानते हैं लेट उडे की डाइमेंशनर राइमेंशनर के बराबर है यह मेरा F है क्लिचर्माना है की वेयाँ स्पस कहता है F कोण है या फ्रीक्वेंशी है वापस खाले कर फ्रीक्वेंशी का मतलब हो गया M0 L0 T-1 C क्या है डाइमना स्क्वाइन स्वार है F equal to, क्या है रहे, K X, K equal to, क्या है रहे, F upon X, F क्या होता है, M1, L1, T minus 2, X कोण है, L1, तो L1, L1, 0 हो गया, तो इसका मात्र है क्या हो गया, M1, L0, T minus 2, भीया, क्या लिख दूर है, क्या है, M1, L0, T minus 2 की पावर क्या डियर, Y, बैस, थोड़ा सा तेरे लिए और सही कर दो इसको लिख में, तो इधर कोण है, M0, L0, T minus 1, इधर देख, M की पावर X, दान दे क्लास, M की पावर X, और M की पावर Y, तो M की पावर क्या हो गया, X Y हो गया, L की पावर यहां भी 0, L की पावर यहां भी 0, भी काने खतम, यह T की पावर 0, यह T की पावर minus 2Y, यह लिज़े, बोलो हाया न, अब मैं इसको मिटा दू, क्योंकि बोर्ड पे तो क्यों पड़ा है, अपने पास को दिक्कत ही नहीं है, अब तो आगे सोलूशन कर, अब कंपेर कर, तो M की पावर क्या हो गया हो गया हो, इक्वेशन X प्लस Y इक्वल टू 0, क्योंकि इधर 0 है, L पे कुछ ही नहीं, T पे क है हमने सोल्ड किया है, कुछन निकालना बेटा एग्मिंट, ये हमने सोलुशन किया है, X कामान माइनेस हाफ है, Y कामान प्लस हाफ है, आपके परली पढ़ा है मरी बात, फॉर्मुला याद हो तो फटा-पट हो गया, फॉर्मुला याद नहीं हो तो पूरा कर लो, पर एक् है एल और टाइम को मूल मात्र कमान आ जाए तो दर्वेमान का वी में सुत्र क्या होगा ये फिर अपने आप में किस और एक पूरी काने है आजाओ डियर दर्वेमान का मात्र क्या होगा दर्वेमान का मतलब M1 L0 T0 equal to F की पावर X लगा दो L की पावर Y लगा दो और T की पाव जट लगा दो साथ होगा मैं मेरे ये बाकाई दो याद है मैं प्रिवेस पेपर के वीडियो सोलिशन किये थे तभी कुशन आया था M1 देखो क्या लिख रहा हूँ मास को कनवर्ट करना है तो राइट में क्या लेफ्ट में क्या आगया मास राइट में जो जो F अच्छा को इससे कोई फ्रिक ने पढ़ने वाला लास्ट में काने हुए आएगी F पे X लगा दिया L पे Y लगा दिया T पे Z लगा दिया आजा बहिया F क्या होता है जरा बोलना किसों में M1 L1 T-2 इसकी पावर X L क्या होगा M0 L1 T0 इसकी पावर Y पूरी बात कर दें बच्चे के लिए M0 L0 T1 इसकी पावर क्या कर दें? जट चलो जी अब थोड़ा कलर चेंज कर लो बच्चे के लिए पहन का इसको उपन मिटा देते हैं बात की बात दो हो जाएगा ठीक है डियर? अब आजाओ अब आप इनको एड़ करें इधर तो M0 है ना? करने बात हैं M0 इकुल 2 अब दे यह X1 अब देखो यह L की पावर X, L की पावर Y, यह L0 है तो खतम होगे, L की पावर क्या है आप यह बोलना किस हो सर्थ? X प्लस Y, अब आप T परा आजो, T की पावर क्या है? माइनस 2X और प्लस Z, माइनस 2X प्लस Z, यह किसके एक्वल है? M1, किसके एक्वल है? यह गलती कर रहे हैं यह इक्वल है M1, L0, T0 के, दान जाओं क्लास का, मास को करना है, इधर कौन रहेगा? मास, M1, मैं सामने आ रहा हूं साइद, M1, L0, T0, यह किसके बरावर है? आपने कर दिया, कलर चेंज कर लो लो, आज़ा हो बहिए, अब देख M की पावर 1, M की पावर X, X इकल टू क्या हो गया? 1, आगे देख, X प्लस Y इकल टू क्या हुआ? 0, और माइनस 2X प्लस Z इकल टू भी क्या हुआ? 0, आज़ा, अब तू खुद देख, X की पावर 1, X इकल टू 1 है, X और Y का जोड 0 है, तो यह बिना किसे पूछे Y क्या कर द Mto-1, okay dear, तो यह देख, Mto-2 X क्या हुआ? 1, यह कौर टू ए, X इकल टू 0, रजएद इकल टू क्या गया? 1, एकल टू क्या हुआ गया? 20. 1, z क्या आगया 2, तो पहले हम उने क्या लिए F है, तो F पर की आएगा X, 1, F 1, फिर अब क्या लिए लबाई, वह कोण है Y, वह – 1, तो L का पाउर क्या हो गया, माइनस वन फिर टाइम लिया दो दोस्तों आप कहां सुर आ गया एफ एल माइनस वन टी टू बोलो हाया आना आया मजा इस तरह काम होता है धान्दे क्लास पूरा सोल्ड कर रहे हैं और वीडियो को एजिक्ट आपको लोड कर रहे हैं ओके डियर आगे चले आज़ो फिर से आज़ो हाँ ये भी एक पका पकाई क्यूशन है करीब करीब डाइमेशन को मैच करने की क्यूशन आते हैं कौन कौन सी डाइमेशन फेमस है तो बदा दो आपको पहला है निमल खित में किसकी विमाई समान नहीं है कारी अरजा की एक होती है एक बात और सुलेना इसमें साथ टोर्क में ली ज़े ज़े है एक यी बात है वर्क की जो है वही इनरजी की है वह किसकी होती है पलागून की होती है आगे चल कौन की और विकरती की दोनु डाइमेशन लेशन है दोनों ही dimension याद भूज़ गया क्या कोण ब्राबर क्या होता है चाप बट्टे त्रिज्या याद है क्या एंगल इक्वल टू आर्क अपॉन रेडियस आर्क की भी डिस्टेंस यह भी डिस्टेंस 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 का हो गया dimensionless हो गया तो यह आपका हो गया आगे चलो आपक्षिक नहत्वा और अपॉर्टनांग यह दोनों क्या होगा dimensionless आगे चलो प्लांग कॉंस्टेंट उर जा ना यह समान नहीं है प्लांग कॉंस्टेंट तो angular momentum के बराबर है प्लांग कॉंस्टेंट तो किसके बराबर है पिछा है था angular momentum के तो यह प्रसन क्यों दिया इस नहीं दिया ताकि बाकी सारी विमाएं आपके सामने एक बार revise हो जाएं दोस्तों इस क्लियर इस क्षिशन का मतलब practice कराना है आपसे ओके चलें क्षिशन नंबर 22 हम इतर क्जाम आएक क्षिशन है आज बिए 17 का क्षिशन है 17 सोड़ा में आएक क्षिशन आए दोस्तों x equal to x equal to epsilon 0 l v by t epsilon 0 आप सब जानते हैं करने की बात ही नहीं है अक्स की विमा समान है यह अक्स की विमा किसके बराबर है देखो दोस्तों इस पर बात करने है अपने को ठीक है जी अब इसको थोड़ा सा मोडिफाई करें आपके सामने epsilon note है एक l है एक v है और एक आपका t है ठीक है डियर अब इस प्रस्षिशन को रटाने मारेंगे अब attack exam कैसे करें इसको कैसे निकालें तो दौस्तों हम एक बात जानते है v equal to अक्सर का होता है k qy r होता है आप इस तरह बोड़ी फैर आप बस्तों k qy r है और दोस्तों k qy r क्यू है वो फोर पाई epsilon 0 r है ठीक है डियर आप दोंको पूरी बात करेंग एपने अपने आपर तो q by फोरपाई epsilon 0 R है V की value आपकी आगी अब आपके सामने V ये है तो मैं इस color को change करके span के लिए आप इधर देखें जहाँ epsilon 0 लिखा हुआ है तान दे क्लास epsilon 0 उपर लिया तो क्या बचा Q upon R multiply V लिख दू Q बोलो बो Q उपर है Q उपर आया V नीचे आया R नीचे आया उपर कौन है L है V है T है अब देख दियर इस V से V cancel out हो गया R से लंबाई एक ही बात है R भी distance लंबाई ये कौन बचा Q Y T Q Y T क्या होता यार current है आंसर क्या हो गया current अर बुल गया क्या I equal to D Q Y D T बोल हाया ना अंसर आगे तरे सामने ये प्रसन याद नहीं किये जाते है बेटा जैसे जैसे अगला कहता वैसे करते जाओ बस केवल एक्जाम में अपने विल पाव रखने है बोलो हाया ना एक तार सामने आग अब इसको कैसे आद पर बचाओ या तो बन कर सकते हैं चीज़ों को तो जैसे मुझे एपसान दिखाए दिया वी दिखाए दिया तुरंत मैं वी पर चला गया बोलो हाया ना ओके थैंक्यू आगे चले ये तो दुनिया इप्रमस क्यूशन है दाइमेंशन ओप वन अपोन you want to tell you किसका नाम है energy density एक दहन देना दोस्तो energy density density का मतलब किसका भाग देंगे volume का energy में volume का भाग देंगे energy में volume का भाग देने का मतलब सीधा power energy का मतलब है 1 M1, L2, T-2 upon L3. तो क्या बन गया? M1, L-1, T-2. जान देना, क्लास. और आप इसको प्रेशर कहें, तो प्रेशर क्या होता है? बात एक ही. जान देना, क्लास. इसको आप प्रेशर भी कह सकते हैं, इनर्जी की डेंसिटी भी कह सकते हैं, लेकिन इनर्जी की डेंसिटी जब आएगी दोस्तों, तो उसमें V से डिवाइड होगा, क्यों इनर्जी इन इनिट एरिया. तो यह आपके सामने हो गया M1, L-1, और T-2. 23 का, दोस्तों, क्युश्ण में तो 23 था, उसका अपना आंसर हो गया, दोस्तों, थार्ड आंसर, आगे चलें, यह आपके क्युश्ण हो गया, अच्छा खासा बड़ी आसा, बोलो हाँ या ना, बाते दोनों जो लिखिए मैंने, इसको इनर्जी डेंसिटी भी कह सकते हैं, और इसको प्रेशर भी कह सकते हैं, देखो बार बार वो इसकाम आते हैं, याद होगे ना, मैं देखो, सही बता रहा हूँ बच्चो, यह एक गुरू निती जो है यह आज हम लोग 26 अक्टूबर को सूट कर रहे हैं और साम, अभी पारा बज़े गास पर सूटिंग कर रहे हैं, और शाम को अपलोड होके आप देखोगे, यह मैं कह सकता हूँ कि नीट की स्ट्री में एक नई चीज़ बनने जा रही है, जैसे CLC ने कोटा से भार एक नई दुनिया बसाई सीकर में, आप बहुत से बचन जानते हो कि जो यूपी बिहार में, CLC क्या बेटा हम लोग सीकर राजसनम एक जगह है, जहां मारा इंस्ट्टूटन होता है, जिसके अलोबर, जैपूर, जोद्पर, ब्रांचेज है, कोटा हमारा टेस्स सेंटर है, और हम लोग सिक्स क्लास से लेके, अप टू आइटी मेडिकल तके सारी कोचिंग होती है, आइटी भी है, मेडिकल भी है, दोनों मीडियम है, हमारे खुद के अपने स्कूल है, सीबी सीके, आर्बी सीके, इसके लिए आप, और एक और सुनो, मैं डेली शाम साड़े छहे वज़े, सील सी सीकर के फेस्बूक पेज, और यूटूब चैनल पर लाइव आता हूँ, आपको वहां भी देख सकते हैं, आप मेरे साथ जुड सकते हैं, और आपको जुडना चाहे मेरे साथ, आगे चलो, आगे आज़ो भाईया, फिर आज़ो, फिर वही क्षोन आगया, एफ इक्वल टू एटी प्लस बी टी स्प्राइब, थैंक्यू किशोर सार यार आप अच्छे क्षोन का क्लेक्शन की आपने, अगला साथ कहता भाही, एफ इक्वल टू एटी ए और बी की डाइमेशन, ओ वही, ओ रड़के, यह फोर्स है, यह भी फोर्स है, फोर्स में फोर्स एड़ होना है, आज़ो, लोग थोड़ा सा किस और साथ बोर्ड के उस्पेस दो, एटी इक्वल टू फोर्स, फोर्स बोलना क्या होगा, एफ वन, एलवन, टी माइनस टू, तो एच यह तेरे को, तो देख टी नीचे आएगा, तो सिदा करती तो कहे तो, एफ वन, एलवन, टी माइनस थ्री, अगले का फिर अपन तुरा कलर चेंज कर लें, तो आप आजाओ, अगला को क्या है, बी टी स्कार, टो बी टी स्कार इक्वल टू भी क्या है, एम वन, एलवन, टी माइनस तू, तो भाई, बी का मान क्या होगा, भाई, गय कुछ पकड़मेही बात है, हो गया, फुट्बॉल हो गया हो गया है, next, जोती फलक्स की विमा क्या है, जोती फलक्स क्या ज़रा, क्या शप्रसर बताएं बच्छों को, जिस से संलाइड्स यदो अपने अर्थ पर आती है, जो रिसिविंग जो पावर है, अवर है, यो अपनी लाइट की, यह दर से पाव M1, L2, T-3, power का मतलब, अरे power का मतलब बोड़े आदमें वही, कहने का मतलब है, इसको power कह सकते हैं, कौन सा power, प्रकाश उर्दा, light energy, light power, ठीका dear, थेंक्यू, आगे चले हैं, the percentage of error पे आगे हैं और error पे मैं ज्यादा देखो, एक बार error पे मैं आपको simple बता दो, error से आसान कुशन नहीं है कोई, और बिना error नीट की exam नहीं होती है, अगला साब कहता है, दरवेमान और चाल, मास और स्पीड में अगला कहता है, दो परसेंट तो मास में हुआ, और तीन परसेंट चाल में हुआ, तो काइनेटिक इनर्जी में त्रूटी क्या होगी, देखो बच्चो, E equal to half M V square, इसका तरीका होता करने का, इस बैसा कर लिया करो, डेल्टा E upon E, संख्या को बूल जाओ, डेल्टा M upon M, प्लस इस दो को निचे उतार दो, और दोस्तों डेल्टा, अब यह यह, यदि तेरे को नहीं आता सिख ले यार, सिखा रहा हूं ना, प्लस दो को नहीं है? यह यह वी स्पीड है, यह कितनी है? तीन, तो दोस्तों, तीन दो निचे दो आठ, आंसर क्या आगया आपका? आठ परसेंट, धनने ने क्लास? तरीका होता है करने का, काने प्ले पड़ गी? इस तरह से, जो फोमले, इसको बूल जाएंगे, कि संख्या भी एरर नहीं आता है, डेल्टा, एम, अच्छा मल्टिप्लाइ कर लो, इधर सो से मल्टिप्लाइ कर दो, वहां सो से कर दो, वो परसेंट बन जाएगा, अब यह अब अब्जेक्ट्व एक्जाम के तियारी कर रहे है, कुछ चीजे हमें ठोकने पड़ेंगे ट्रिक से, ओके? थैंक्यू, अब नेक्स्ट पर आएंगे, हाँ डियर, कुछ ट्वंटे सेवन, बासा बड़ी है, अखी चीज वही है रहे, अगला कहता है, एल लेंज का कोई वायर है, उसमें टैन परसेंट की वर्दी करने पे, लंबाई में दो परसेंट की वर्दी होती है, यह तामबे का प्लेट, यह एरिया आगया ना, अब दोख सुनो यार, एरिया एकल्टू क्या होगा, एल स्काइर हो जाएगा, तो आप इसको ऐसे कह सकते हैं, डेल्टा ए अपॉन ए, टू डेल्टा एल बाई एल, डेल्टा एल बाई एल कितना होगी, टू परसेंट, उसको दो से मल्टिप्लाई कर देंगे, आंसर क्या आगया, फॉर परसेंट, और ऐसा ही कोई क्विशन, मौलू, वोल्म पे हो जाता, तो क्या दिक्कत है, यह एल क्यूब हो जाता, तो उसका तीन लिशे आ जाता, आंसर क्या हो जाता, शिक्स प्रसेंट, यह दो बात कहें न, यह बात बत्रू कर सकते हैं, यह बात, आगे जलो भई यह, यह देख, यह बड़ा चाख क्विशन अब है, अगला कहता है, आर एक्वल टू वी अपॉन आई, वी की वेल्यू सो प्लस माइनस पाँच है, आई की वेल्यू दस प्लस माइनस पाँच है, तो आर में कुल तरूट ही कितनी है, तो देखो भई, इसका ऐसा बनाएगा फॉमला, डेल्टा आर अपोन आर एक्वल टू डेल्टा वी अपोन वी प्लस डेल्टा आई एक पाज धान देना भया चाहे नीचे हो या उपर हो ये प्लस ही झाएगा माइनिस कभी नहीं आएगा एक आवत है ना कि गलती अमेशा नुकसान ही करती है गलती प्लस में आप मैं मुद्दा नहीं होते है, गलती गलती होती है, उस एड़ी होनी है, बैस, अब आज़ो, अब आप थोड़ा सा एक आगे ले, तो डेल्टा वी अपॉन वी, तो डेल्टा वी कितना है, फाइफ, फाइफ अपॉन हंड्रेड, जान्दे लड़क के क्लास, अब उन हंड़ी का होगा, क्या लिखेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें 10 के पिछे पाइंट 2 का है, पाइंट 2 बटा 10, उसको किसे मल्टिप्राइए करना पड़ेगा? 100 से, तो आपके सामने क्या आंसर आ गया बेटा? 7 परसंट आंसर आ गया, तो एक बाद बोड खाली करें, एक चीज बता हूँ आपको लो मैं, एरर पर बात करता हूँ, एरर दोस तो गल्ती कितनी हुई? 1 की, 5 करने थे मुझे और मैंने 4 कर दिया, तो गल्ती कितनी हुई? 1 की, मुझे मानलो 100 काउट करने थे और 99 काउट कर दिये, तो भी गल्ती कितनी हुई? 1 की, यह है इरिस्पेक्टिव, निर्पेक्ष एरर है, लेकिन सापेक्स की बात करें, तो भा उसके बाद चेंज करें है परसंटेज में इसको चेंज करो परसंटेज में इसको 100 से मल्टिपलाई करो तो यह तो 1% हुई लेकिन बेटा जी यह तेरी 20% हो गई भोल आहां ना तो सो के पिछे एक की गलती एक परसेंट है, पर पांच के पिछे एक की गलती बेटा, बीस परसेंट है, तो पांच की बज़े चार मेजर किया, एक आया, तो एरिस्पेक्टिव तो एक है, सो के पिछे 99 किया, वो भी एक है बोलने में तो, लेकिन जब परसेंट की बात आई, तो 100 में ये गल्थ हुआ, ये 1% गल्थी हुई, पर 5 में एक गल्थ कर दिया, तो गल्थी कितनी होगी, 20%, ये लोजी ये एरर होती है, इतना एरर होता है, देखा जाएंगे, क्यों भई, शांदार एक्जामपल दिमाग अपने आप आगे हैं, ओके, थैंक्यू, आगे चलो, फिराजा, पेंडूलम है, लंबाई, लंबाई में 1% है, और टाइम पिरेड में 2% है, तो गुर्त्वियत पुरण के मापन लंबाई क्या होगी, तो अपन सब जानते हैं, वहिया, जी कुल टू क्या होता है, रूट लबाई जी, इसी बात आप इसको, सोरी गल्थ वोल गय जी, जल्दी बाई जी, हम इस वीडियो एडिट नहीं कर रहेंगे, जैसा हम गल्ती कर रहे हैं, आपको दिखाएंगे भी, कि ऐसी गल्ती एक्जाम आप पे हो सकती है, टी इकोल टू पाई रूट ल बाई जी, मुझे जी चीए ना, तो दोस्तो जी को इधर लो, कोमन सेंस सब्सक्राइब जी एपॉन जी, तो यह क्या होगा? डेल्टा एल एपॉन एल प्लस टू, डेल्टा टी बाई टी बोल हाई आना, दिखना ज़ा जाएंगे बैई एल बाई जी, तो डेल्टा एल बाई एल, डेल्टा एल कितना बोलना कि जो अरसर? 1 परसंट, प्लस टू, ट 30 पर आजाए, ये एक बहुत अच्छा क्यूशन है, ये कहता है, अधिक्तम एरर, दोस्तों जो पावर सबसे बड़ी है, वो अधिक्तम एरर है, वो माइनस चार है, ये कौन है, C है, तो अधिक्तम, दहां सुनना भाई, माइनस प्लस से कोई मतलब नहीं है, जो पावर सबसे पड़ी है, वो अधिक्तम है, तो ये मत कहते ना, कि साभी तो माइनस चार है, ये निच्छे है, तो उपरा के प्लस चार होगी, बात अलग है, लेकिन तेरे को केवर संख्या देखनी है, क्यों, इस साइन का कोई रोल है, नहीं है, ओके, आगे चल, एक बोतिक्रासी, M, A, L B, T, C, दिस दिस, अगला कहता है, M में R क्या है, अलफा, L में क्या है, बीटा, और T में क्या है, गामा, तो अक्स में अधिक्तम प्रतिस्ट तूटी क्या होगी, अधिक्तम तूटी, कोई दिक्ति नहीं है, M में अलफा है, तो इसकी पावर A है, देखो, सुनो, सुनो, सु अब डेल्टा M वाई M क्या है? अल्फा तो यह देरी तेरे सामने क्या आगया? A अल्फा बी बीटा C गामा यह ले यह हो गया तरह प्रेक्टिस के लिए मेरकाल से प्रेक्टिस रहे तरही वानिश में कुछ जादा बड़ी बात नहीं की प्रेक्टिस वोई इस भी क्या हो आजा, आगे चलो यह अच्छा क्यूशन है भई देखो टियर, मसीदा कर दो इसको डेल्टा A अपॉन A है देख, टू निचे उतार डेल्टा A बाई A त्री को निचे उतार डेल्टा बी बाई बी सी को उपर ले जाब, मैनिस प्रस नहीं आएगा ए लड़के मैनिस प्रस नहीं आएगा डी रूट है, वन बाई टू डेल्टा डी बाई दे इसमें एक सुन्दरता है रहे, यह सी डी उपर जाके प्लस मैनिस नहीं होता, सबका एड होना है, तू डेल्टा, अब तेरे पूरी बात कर दू, डेल्टा ए में बता क्या क्रेक्शन, एक, वन परसेंट प्लस थरी, डेल्टा बी में कितना डी रहे, तीन परसेंट डेल्टा सी में कितना वहिया, दो परसेंट और डेलेटा डी में कितना भीया फिर दो परसेंट बस चिदा कर रहे हैं रपर दो यह तीन तीन नो नोड़ दो ग्यारा ग्यार दो तेरा तेरा रेक फोर्टिन तानसर आग्या लोगा फोर्टिन परसेंट एर का इसे जादा क्विशन नहीं बन सकता साथ, इलो जी, लिख वालों का अगज बावारे से, नीट नहीं बन सकता हुई है, तो यह आपके सामने, पुरा देख ले क्विशन को, पोज कर ले क्विशन को, ओके थेंग्यू, आगे चल, इसकी बासा देख के आप क्या पूछा होगा, उच नी प maximum percentage error in measurement of the distance and time are E1 and E2, the percentage error in the estimation of G, अगला कहता है, दूरी में और समय में इसने तरूटी कर दी, क्या कर दी, distance इसने साप का है, पहले क्या लिया है, error in measurement, distance E1 है, और time E2 है, और अगला कहता है, जी की वेदू निकालो, तो कैसे निकालेंगे बाईया, वी इक्वल टू, यू प्लस जी टी, अच्छा, इससे काम नहीं होगा हमारा, इससे काम नहीं होगा बे, distance नहीं नहीं बल्कू काम नहीं होगा, जी, तो हम लगाएंगे, H एक्वल टू, यू टी प्लस हाप है, जी टी स्क्वाइर, एक ये बात कहता है, अब तेरे को किसमे चेंज चीए, जी में चीए ना, तो भया, एक काम कर, जी को इधर ले ले, और ये H एपोन, T स्क्वाइर कर दे, लेकिन वोई बात है, स्क्वाइर का फ्रक्रिश्य में ज़्या पढ़ना नहीं है, तो ये क्या हुआ, डेल्टा H एपोन H, प्लस 2, डेल्टा T by T, डेल्टा H इट्वाइर के हाँ, डेल्टा T by क्या है, E टू, तो E1 प्लस 2 E2, यह आच कि अठोड़ो आ इसमें एक इंपोर्टेंट है, इंपोर्टेंट है। । जहां कहीं आता है रगाते हैं, हमें साथजी प्लस्नित पाईटाइक प्लस्नित प्लस्नित पाईड़ेंगे। आप इस पे अगले क्लास में दो कुशन पर ले के आ जाएंगे तो इसको दोस्तों में निकालना है होगा इनर्जी से कौन अलग है तो आप जानते हो पी कौन है भाईया प्रेशर है वी कौन है वोल्यूम है ठीक है अब आपको एक की डैमेशन निकालनी होगी बी की डैमेशन निकालनी होगी और इनर्जी से डिफर कौन ये एक लंबा क्युशन है तिपिकल नहीं है ये दोस्तों ये के लंबा क्युशन है औ और इसमें निश्यत रूप से एक्जाम में करने के लिए आपको इसको पूरा सोल्ड करना पड़ेगा भाई, या आपको इसका एक्जाम पूरा सोल्ड नहीं कर पाओगी, तो आप कर नहीं पाओगी, अब दोस्तों इसमें अपन एक बात करना चाहेंगे, थोड़ा सा तरीके से, P प्लस A बाई V स्कौायर, एकसामे प्रिक होती है, ए बाई V स्कौायर तो प्रेशर है, और प्रेशर उरजा नहीं हो सकती, इससे आंसर या नहीं हो सकता, अब तीन क्या मुझे नहीं पता, ये कॉम्पूटिशन है, इसका नाम प्रतिश्व की परिक्श्या है, ये फरकर स साथ ही भी पढ़ाते हैं, वो इम कोचिंग पढ़ाते हैं, यहां मैस 2020 का है, देख दान दे, तेरे पास एक रास्ता तो क्या है, तो चारू निकाल, पढ़ जाएगा, निकाल दे, निकाल दे, मुझे पता है कि पी में जो जोड रखा हो प्रेशर है, और प्रेशर कभी उर्जा की डाइमेशन है, नहीं होती, तो A by V स्काइर उर्जा की डाइमेशन नहीं है, और यही पूछ है, तो मैं इसी के साथ कह दूँगा, कि आन्सरा आपका यह होगा है, ओगे डियर, थेंक्यू, नेक्स कुछन पर आजाओ, एकंड की विलिस्टी यह है, यह मेरा प्रेशर कुछन है, यह मैं जब पढ़ाता था, तो मैं स्टार्ट यह सी करता था कुछन देखो डियर, V इक्वल टू, A T प्लस, B अपॉन, T प्लस C, मैं मेरी इस क्लास का स्रिस्टम करने जाना हूँ बएए, दोस्तों यह विलिस्टी है, तो यह भी विलिस्टी है, और यह भी विलिस्टी है, यह विलिस्टी है, तो यह डिस्टेंस है, और टाइम के साथ टाइम जुड रहा है, तो B तो शो कर रहा है distance को और T, C कर रहा है समय को अब आप देखो C किसको शो कर रहा है समय को, तो C शो कर रहा है समय को, B समय कर रहा है L को, अपने आप answer आपका क्या हो गया धान्देव class V equal to AT PLUS B T by C, ये कोन है velocity, ये कोन है velocity, नीचे कोन है time तो डिस्टेंस हवा इसको बहुत पर एक्जामी ट्रिक करने का इसको निकालने की मुझे रूद निकाल लो 80 किसके ब्रावर है रहे A T किसके ब्रावर है रहे, V के ब्रावर है, तो V क्या होता है, M0, L1, T-1, तो भाईया, तेरा A किसके ब्रावर हो गया, M0, L1, ये ले, T-2, ये ले, एक यी बात है, हलो, जाग भाई, ठीक है, हैंक्यू, हाँ तो किसोर हो सर, अपना किसोर 36 प्रावते हैं, देखो बच्चो, इसमें अगला कहता है, P इक्वल टू, A माइनस, T स्काईर अपॉन, BX, बच्चो, बच्चो, दान दो, कलर चेंज कर ले, आपके लिए थोड़ा सा इसका, देखो ड कि A माइनस, T स्काईर, तो आप जानते हो, यह T स्काईर यह पकाई T स्काईर है, उपर तो हो गया, M0, L0, T2, इसको अपन एक तरह से A की डाइमेंशन कह सकते हैं, अब आपको डाइमेंशन चीए B की, तो B की डाइमेंशन उपर कोण है, A माइनस, T स्काईर, तो आप अब तो सिधा कर ले इसको, तिरो क्या चीए? A अपन B चीए, A अपन B चीए, तो ऐसा कर, यह M0, L0, T2 अपन B, देख, तो उपर का आगया, P मल्टिप्लाई, X, सिंपल सी बात होगी, बस P कोण है, प्रेशर, तो बोलना प्रेशर क्या होता होगी, M1, L-1, T-2, यह तरह L, तो L-1 खतम होगे, M1, L0, T-2, अब दोस्तों सुनो, इसमें दिमाग नहीं काम आता है, इसमें काम आता है, उस समय का आपका परजेंस और माइंड और आपका कॉन्फिडेंस, बाकी डाइमेंस अब को आती है आपको, ओके डियर, थेंक्यू, अब आप आजो, 37, यह एक अलफा, जेड, के, थीटा, उसको हमेसा एक के बराबर कर दिया को, क्यों? क्योंकि E की पावर, जीरो, कोई चीज़ होती है, तो वन होती है, इसके कोई डाइमेशन नहीं होती है, सबसे काम की चीज़ है, माइनस का भी कोई रोल नहीं रहेगा, उसका मत्तबी है, अलफा, जेड, के, थीटा, इक्वल, टू, वन, बस, ये एक मूल कॉंसेप्ट है, नाट बान ले, जब भी कोई इस तरह E पे जो पावर, छुले भई, E के उपर जो भी मेटर दिखावा है, E के उपर, जो भी मेटर दिखावा है, उस सब को एक के बराबर कर दो, कर दिया, माइनस क अलफा जेड के थीटा इक्वल टू, अब आगे चलते हैं पर तो, अगला साब कहता है भईया, के वोट्समेन कॉंस्टेंट है, थीटा टेंपरेचर है, बीटा का वी मेटर आपको निकालना है, और अलफा बीटा आपके दोस्तों ये है, अलफा बीटा इसके साथ है, तो पर बात रख, ओना ही नहीं है, तो दोस्तों आपको बीटा निकालना है, तो बीटा इक्वल टू क्या हो गया, अलफा पॉन पी, आजा बहिया, बीटा इक्वल टू क्या हो गया, अलफा पॉन पी, तो अलफा क्या है, इज़र एक अलफा क्या है, के थीटा उपर है, और ज नीचे, बोल नदो, अलफा क्या है, kθ over z, अब तर्वेटा चाहिए ना, तो बीटा एकोल क्या है कुत्र, अलफा पोन पी, अलफा क्या है, kθ upon z upon p, ये p कर दे, अब ठोड़ी सी काविशन है, और पूरी करेंगे, कोई दिक्रत ही नहीं है, के कोण है बाई वोर्समान कॉंस्टेंट है इसकी डैमेंशन क्या होती है यह हमें एद रखनी होंगी कैसे याद रखनी होंगी कदर चेंज कर ले बूल गे क्या रहे है एकवल टू 3why2kt तो दोस्तों k एकवल टू क्या हो गया E by T K equal to क्या हो गया E by T एक में एक में डा रहा हूँ पुतर तेरी बात क्या रहा हूँ ये Z P तो T से थिटा काटते है की बात है अरे T थिटा को टेंपरेसर बोल ते T को टेंपरेसर बोल ये पुरा हो गया इसको मिटा दू तेरे लिए में तो तेरे सामने सामने भाई बीटा क्या हो गया अब पुरा कर रहा हूँ तेरे लिए में E upon Z P ओके डियर अब आजा E को नवा या इनर्जी अब पुरी बात करते हैं M1 L2 T-2 Z क्या है रहे डिस्टेंस है तो कौन हुआ L1 P कौन है रहे प्रेशर क्या हुआ डियर M1 L-1 T-2 तो दोस्तो बीटा एकुल टू क्या हुआ देख ये M1 M1 कलर चेंज कर ले तेरे लिए भाईया ले M1 M1 कैंसल ठीक है डियर ये L से L कैंसल ये T से ये मैनिस है मैनिस है तो दोस्तो के उल क्या बचा M0 L0 सोरी L2 T0 M0 L2 T0 अंसर आगे पोलाया मज़ा बात का जोटना पड़ता है जैसे मुझे के दिखाई दिया सिदा में कांसला E कुट 3 बाई 2 के टी पे ये ही प्रेक्टिस है इसलिए हार्ड वर्क करना होता आजमे को सुनलो बचो कोई डफर नहीं है कोई इंटेलिजेंट नहीं है जो जितने कोई डफर नहीं है कोई इंटेलिजेंट नहीं है जो जितने प्रेक्टिस करेगा वो एक्जाम या उतना अच्छा कर देगा तो दोस्तों, यह हमारा question number 30, 7 हो गया, okay, आगे चले, अब आज़ो 30, 8 पे, same question, यह हमने practice के लिए ऐसे 2 question, 3 question ले लिए, फिर आजा, वो इसकारतिया ही है, f equal to alpha, beta, एक ही बात है, e x p बोल दो, चाहिए, e बोल देगे, ओ भाई, कोई फरकने पढ़ने होड़ा रहे है, और यह alpha, kt, भाई दान दे, भाई लोची का बच्चा तो खेबार, e x p लिख दे, चाहिए, e लिख दे, अब वो कहता, x दूरी है, k voltsman है, temperature t है, alpha, beta तो इस्तिरांग है, तो beta की dimension क्या है, तो, निकाल दू तो के दुबरा से ले, आजा, कह दिकत है, फिर से आजा, a, x square, alpha, kt, equal to, तो क्या करूँ भाई या, बुझे किस की चीर है, बीटा की चीर, तो फिर वही बात, alpha, equal to क्या है, f equal to क्या है, alpha, beta, okay dear, तो हमें निकाल, beta चीर, बीटा चीर, बोलो, किस और से बोलो, तो beta equal to क्या है, f upon, alpha, ठीक है, dear, तो अब अपने काम करें, इसको मिटा लें, क्योंकि ब बालो वहां से, तो alpha बनाओ यहां से, तो ए मसिधा तरी लें कर दू, beta equal to f, तो क्या बचा रहा है, x square, kt, x square upon kt, तो kt उपर आएगा, फिर, एक बिनेट बिल्कुल, बिल्कुल, यह kt क्या आ गया, उपर आ गया, e equal to 3 by 2 kt, 3 by 2 damage होती निए, तो kt कोण energy है, kt कोण होगी energy होगी, बैस अब देख तेरे सामने, f force है, तो force क्या होता है, m1, l1, t-2, multiply, energy क्या होती है, m1, l2, t-2, upon korn है, m0, l2, t0, आजा, अब देख, तेरे ले कर देता हूँ मैं, m1 उपर है, एक m1 यह है, तो क्या बना गया, m2, यह तरह l1 है, यह तरह l2 है, निचे l2 है, यह cancel out हो गए, क्या बच गया रहा है, l1, t3, minus t2 है, यह minus t2 है, यह क्या हो गया, t-4, m2, l1, t-4, यह रहा, m2, l1, t-4, बता आ रहा बात का मज़ा, जो रहा है, तोड़ा साले के दर, एक बार वीडियो देख ले, फिर जो क्यों डाउट लगें, उनको दुबारा, reverse कर के द क्लास देखा हैं, यह भी, जोलो जीम आएंगे, आज दो क्लास आएंगे, फिजिस की और जोलो जी की, thank you dear, आजाओ भईया, फिर आजाओ, फिर क्यों आपके अभ्धास के लिए, वो e की पावर माइनस bxt है, stx है, तो b की, डाइमेंशन बता हो, तो a, मैं पूरी बात कर द या, one of xt, x क्या है, distance t क्या है, time तो अब क्या लिखूं यार, time भी माइनस है, distance माइनस है, कौन सांसर हो गया, फिर सांसर हो गया, ओके, आगे चलो भईया, अब आज जो दोस्तों, question number 40 में, आज की लास का, last question है, दोस्तों, हम सब जानते है, a sin omega t minus k equation, omega by k, किसके equivalent है, तो कह करने की बात दोस्तों, देखो, एक simple सा funda है, omega equal to होता है, 2 pi by t, k equal to होता है, 2 pi by lambda, याद रखना पड़ेगा, यह must क्यों चुछाए, omega equal to 2 pi by t होता है, k equal to 2 pi by lambda होता है, आपको omega से k को divide करना है, omega हो गया 2 pi by t, यह तेरा आगया 2 pi by lambda, यह cancel out हो गया, यह तेरा lambda by t है, बुल गय क्या-क्या, v equal to lambda by t होता है, lambda by t होता है, omega by को v कह दें, व का मतलो होता है, दोस्तों, वे, answer क्या आगया, velocity, ओके डियर, इसको बहुत सा अपन ए तरीके से और भी कर सते हैं, बाँ पताएं, जैसे, पेज काली कर लो, मैं, पेज काली कर लो, मैं, हाँ, पेज काली करें बढ़ कर लोगा है, जैसे आपको कोई exponential function होता है, या trigonometry function होता है, बिल्कुर है, जो भी चीजे लिखी होती है, बिल्कुर सही है, जैसे आपन लिखाता है, y is equal to a sin omega t minus kx, यह पूरा force of dimensionless है, बिल्कुर सही हो, आप इसको dimensional, और 7 minus bx, इसका मतलब क्या है, यह बन्या आपका omega t is equal to kx, ठीक है, बात प्लीर है, अब मुझे इसमें निकालना है, omega upon k, omega upon k हमारे पास आया, x upon t, ठीक है, बिल्कुर सही है, बिल्कुर सही है, बिल्कुर सही है, यह और भी अच्छा ही बात होगी हमारे डियर, ठीक है डियर, तो इसी के साथ गुरुनिती, सुने सरा आप आए, आपके बाव परिचे करा दोते हैं, गुरुनिती का पहला वीडियो सुट हो गया, आज 26 अक्टूबर को एक बज़े हमारा वीडियो सुट होके अप्लोट, डैट हो गया है, आप सुने सर है, सब जानते हैं, अभी अगली क्लास दिलोजी आपकी रहेगी, आपके शोर है, तो यह दोस्तो एक नया कॉंसेप्ट लेके हम आपकी बीच आएं, फ्री ओप कोस्ट है, पुरे देश के बच्चों के लिए फ्री है, और दोनों मीडियों हमारे स्टेडी मेट्रियल है, दोनों मीडियों हम लोग स्टार्ट हो जाते हैं, 6, 8, 6, 7, 8, 9, 10 हमारा प्री क्यरोंदेशन है, और झैपुर्व गैर्किंट कोर्स है, तारगेटर कोर्स है, तर्ड़ें यह अलग है, फ्रेषफर को रख है, ठीक है डियर, और अलवर, जेपुर, जेपुर छोतपुर ठीकर हमारे स्कस्टे जिसन ऐस राजस्तान तर अंदर है, कोटा हमारे टेस्ट के यो बच्छे की पकार है पहलता पूर चल रही है 16 अप्रेल को हमने पहला बैस टार्ट किया था और 22 न४्र को دोस्तो हमारे 12 त्लास के बच्छों का स्लेवड कमप्लीट हो रहा है और दोस्तो और भी कोई बात हो तो CLC परिवाद डोटन की साइड पे जाए विजिट करें और पूरा सुननाव CLC के बारे में तो मैं सब्ता में करीब चार से पांस दिन साम को ठीक साड़े चाहे बज़े CLC Seeker के फेस्टूक पेज पे CLC Seeker के यूटूब चैनल पे लाइव आता हूँ उनको देखें, सुनें, और कोई बात हो तो मेरा खुद का नंबर है 999-287-3888 आप मुझे इस नंबर पे अपनी बात वाटसप कर सकते हैं, पर लिमिटेड वाटसप करें बहुत सब के जवाब देना में मुश्किल हो गया कि नंबर मेरे बहुत ज़्यादा स्प्रेड होगे बहुत ज़्यादा फैल गे, मेरी कोशिस रहती है जवाब दूँ, आपसे नियुदेन है कि आप भी वही कुशन मुझे पे पहुँचा है जो थोड़ा सा कामका हो, जिसका जवाब मैं जिसका जवाब मैं दे पहुँचा हो दोस्तों ठीक है डियर, कुशन का मतलब सब्जेट की बात नहीं कर रहा हूँ मैं कोई डाउट हो, एक्जाम के डाउट हो और मैं तो एक खुले मन्स से कहता हूँ जो भी रिपिटर स्टूडेंट है देश में कहीं भी, दो तीन साल से लगावा है उसके नईा पार नहीं हो रही है तो उंगली पकड़ो सीलसी की, उंगली पकड़ो श्रवन चोधरी की हर हाल में आपको नईा पार कराएंगे दोस्तों हमारे खुद के अपने होस्टल है रिपिटर बच्चों के या अच्छे बच्चों के सेपरेट वे उस्ता है सब कुछ रहता है और आर्थी क्रूप से हम बच्चों का सेउक करते है यह वीडियो फ्री दे रहे हैं उसका अपना प्रभान है और फीस में भी ओफलन आते हो तो भी आपकी CLC आपका पूरा सेउक करती आईए आगे भी करेगी आपको सारे ताम जाम छोड़के पहले किस कोचिंग में थे कितने ड्रोप कर ली सब अठाके आप CLC मा जाओ और दोस्तों यदि आप जुड़े हो CLC से तो मार्च के लोगडाउन से लेके पिछले साथ मेने में किसी इंस्टूट ने स्थरवादी काम किया बच्चों के लिए तो वो CLC है केबल CLC है ओके डियर तो आज का फस्ट वीडियो मेरा आपके सामने आया इसके बाद आप देखें जिलोजी का यह 26 तारी को देख रहे हैं कर 27 को चैमेस्ट्री रबोट ने के आएंगे पिर वापस पिजिस जिलोजी के ऐसे एक दिन पिजिस जिलोजी के यह दिन केमेस्ट्री बोट ने काएंगे शेडूल पूरा हमने आपको दिखा दिया एक बास स्लाइट दिखाते हैं शेडूल की बिल्लकुल हमारे आजाते हैं जगदिस से मारे बिल्लकुल बहुत स्मार्ट से कम्प्यूटर अपरेटर हैं इन पूरा साथ दिया मेरा लोगडाउन में मेरे टीम बहुत प्यारी है साब आप एक पर CLC आके देखो दोस्तों यूटूब पे CLC परिवाद.in पे आप जाके विजिट करके देखो दोस्तों पूरा सीडूल दिखाते हैं आपको लोग फिजिस का दिखा दो आराम से तो बच्चे यह देख लो बेटा आप त्राव स्लाइड को चलाते हो ऐसे इस त्रे टोपी चलेंगे चला तो रोगते वे रोगते वे ऐसे हाँ कि यह होगे यहाँ गचा बेटा स्वोट्टी फेफटब होगे फिजिक स्केल किस तद प्राइड कर आप केमेस्ट्री और घो इटा तो ज़ो बच्चा पर देखे सेगर केँ आ अनि गुषya पूगेव धिर जिख लेसे हैं लग है बोट नहीं लग दितने हम लोग, चलो उपर चलो, यह दो दोस्तों, पांच मार्च को एंड हो जाएगा, पांच मार्च को हमारा स्लेबस एंड कर देंगे, आप CLC के टेस्टरी जो नहीं कर सकते हैं, हमारा स्टेडी मेटिजर मंगा सकते हैं, आप ऑफलाइन टास जो नहीं कर सकते हैं, आप ओनलाइन टास जो नहीं कर सकते हैं, यह सारी विवस्ते हैं आपकी संस्ता के साथ हैं, लग इनके लिए एक बार आपको विजिट कर ले या म तो मैं डेल लाइव आता हूँ आउंगा साड़ेच्छे तिससे साड़ेच्छे नहीं आ रहा है उस लाइव नहीं आ रहा है लाइव का टाइम फिक साड़ेच्छे में जो होता है शाम साड़ेच्छे CLC Seeker के Facebook पेज और YouTube चैनल ओके नमस्कार तेंक यू बहुत बहुत दिन्नेवाद जैसील से